अलो वाइस, वेलकम बेक टो मैं चैनल, और मैं हूँ दीपती, आज मैं आपके लिए बथुए के रायते की रैस्पी लेके आई हूँ, तो यह जो बथुए का रायता मैं बनाने जा रही हूँ, यह बहुत अलग तरीके का बथुए का रायता है, तो फिर आप इस वीडियो को आज मैं बनाने जा रही हूँ, इस मोकी फिलेवर वाला बथुए का रायता, जो कि खाने में बहुत ही जादा टेस्टी होता है, तो इस रेस्पी को आप अपने घर पे बनाना बिल्कुल भी न भूले, तो फिर देर किस बात की चलिए हम वीडियो को सुरू करते हैं, तो ब बथुए तयार कर लेंगे, और उसके बाद साफ पानी से साफ एक से बाद एक सी दो बार थूषka और सी निकाल देना आए, तो यहSOँ देखे, बथुए को मैं रहेता बनाने के लिए, ट्यार करके रहेरियो Lisa बनाने के लिए हम तो बथुएक़ वाइल करके तयार कर में तो तो प्रैसर कोकर में डाल दिया है और अब में चाहिशे होगा एक गलास पानी अब हम प्रैसर कोकर का धकल लगा देते हैं और हाई क्लेम पे एक सीटी आने तक हम अपने बथुए को वॉइल कर लेते हैं सीटी आ चुकी है प्रैसर कोकर का प्रैसर भी निकल गया यह देखिए तो चलिए हम खोल के अपने बथुए अनकाल लेते हैं को और बथुये को हम पानी के अलग कर लेंगे इस तरीके के सारा पानी अम आम इसकाने है और यहां फेमैंने लिया है मेक सी का पॉर्ट और बथुये मारा थंडा हो गया है तो मैं ऑसे डाल देती हूं मिक्सी के पॉर्ट में. और उसके साथ ही मैंने आपे दो हरी मिर्च ले लिया है. और इन्हें भी हम इसमें एट कर देंगे. हरी मिर्च को आप कम और ज्यादा कर सकते हैं. और बथुए को पीस के मैं तैयार कर लेते हूं. और अब हम अपने दही में थोड़ा सा पानी एड़ कर देते हैं, लगबग हाफ क्लास के करें, क्योंकि हम इसमें बत हुआ एड़ करेंगे, तो हमारा जो रायता है, वो काफी गाड़ा हो जाएगा, अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं, और यहाँ पर मैंने हाफ टेवल स्पून भुना जीरा पाउडर लिया है, इसे हम अपने रायते में एड़ कर लेंगे, और यहाँ पर मैंने हाफ टेवल स्पून रायता मसाला लिया है, इसे भी हम अपने रायते में एड़ कर लेंगे, दोनों को मिक्स कर लेते हैं, रायता मसाला डालने से जो बत हुआ का रायता है दालेगा फिर से एक बाद मिक्स कर लेते हैं और अब हम अपने दही में पिसा हुआ बथू आट कर देते हैं और बथू अगर आपको ज्यादा लग रहा है तो आप रायते में इस उतना ही एड करें इतना आपको सही लगता है जितना भी बथू हमने पीस के तयार किया है आप जिस तरीके से बथूया रायता बनाने चारे हो हो यह बहुत ही जादा टेस्टी लगता है और इस पर खती अलग है तो आप इस तरीके से बथूया रायता एक बार घर पे जरूर बनाएब तो अभी थोड़ा साव पिशा हुआ रहे गया तो बाकी मैं सारा इसमें एड लिए कर दिए हमारा जो बतुए का रायता है अभी यह तैयार हो चुगा है तो हम इसे अ कि एक तरफ साइड से रख देंगे पतुए के रायते में हमें एक मिट्टी की हंडी चाहिए होगी और साथीav कोईले का टुकड़ा चाहिए होगा और यहां पर आपको मिट्टी की ही हांटी का यूज करना है अब हम गैस का फ्लेम ओन कर देंगे और जो मैंने यह कोईले का टुकड़ा लिया है उसे में गैस पर अगदेती हूं और लगबग 5-10 मिनिट के लिए हम अपने कोईले के टुक हटा के मैंने स्टील की प्लेट में रख लिया है और हमें इसको स्टील की प्लेट में ही रखना है और अब मैं इस पे एक छोड़ा चमच वेजिटीबिल ऑईल डाल देती हूं और उसके बाद हम इस पे जल्दी से जीरा डाल देंगे लगबग एक बड़ा चमच और जो अपने अंदर सोक लिया होगा इसलिए मैंने या पर मिट्टी के बर्तन का इस्तमाल किया है और इससे हमारा चुपत हुए का रायता है वह बहुत ही जादा टेस्टी बेनेगा तो चलिए हम इसे खोल लेते हैं कि इसे प्लेटी बारे सब्सक्राइट के बारे बारी ज़िए कितना बड़िया स्मोकी फ्लेवर हमारी मिट्टी की हांटी में आ गया है होंत भगुए बड़िया खुस्पु आ रही है तो हम प्लेट को हटा देंगे और जो रायता बना के हमने तयार किया है उसे हम अपनी तड़का बना के तयार कर लेंगे तो यहां पर मैंने तड़का पैन में लबबग एक बड़ा चम्मच वेजिटेबिल ओईल ले लिया है और जैसे ही ओईल कर्म हो जाता है डाल देंगे इसमें एक चोड़ा चम्मच जीरा आदा चोड़ा चम्मच हीन एक सूखी लाल मिर्च और अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूं और बंफोर टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और मिक्स कर लेंगे इसे तड़का हमारा तयार हो गया है तो हमने यह बत हुए का रायता बना के तयार किया है इसे में खोल लेत देती हूं और इसमें में डाल देती हूं तड़का मिक्स कर लेते हैं तो यह देखिए स्मोकी फ्लेवर वाला बत हुए का रायता बन के एक दिम तयार है और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स करना बिलकुल भी नह और मेरे चैनल दीपती मिस्रा किचिन को सब्सक्राइब जरू करिए तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ ओके बबाई टेक क्यार अगर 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 अगर